जहमा जहम पैसों की बरसात करते हैं एकाक्षी नारियल के ये उपाय, फाली नहीं होने देते तिजोरी और जेद नमस्कार दोस्तों, स्वागत हैं आप सभी का हमारे यूट्यूग चैनल में दोस्तों, जेवतिस सास्तों में एकाक्षी नारियल का विसेश महत्व बताया गया है मानता है, ये मालक्ष्मी को बेहद प्रिय हैं इसके अचुक उबाय, व्यक्त को जल्द पुराने करजों से छुटकारा दिलाते हैं दिवाली पुजा में विसेश रूप से होता है इसका उप्योग हिंदो धर में पुजा के दौरान इस्तेमाल की जाने वाली हर चीज का अपना अलग महत्व है सास्तों के अनुसार किसी भी पुजा में नारियल का विसेश महत्व होता है कहते हैं कि नारियल के बिना पुजा अधुरी मानी जाती है लेकिन क्या आप एक आच्छी नारियल के बारे में चांते हैं एक आच्छी नारियल मालक्ष्मी को बेहत प्रिय है ऐसी मानता है कि जिस पूजा या हवन में एक आक्षी नारियल का इस्तिमाल किया जाता है वहाँ मालक्ष्मी का असिरवाद हमेशा बदा रहता है दिवाली पूजा में विसेश रूप से एक आक्षी नारियल का इस्तिमाल किया जाता है इसा होता है एक आच्छी नारियल जोतिय सास्त के अनुसार अन्य नारियल में दो आख बनी होती है लेकिन एक आच्छी नारियल में एक आख होती है यह आसानी से बाजारों में नहीं मिलता है इसके उपाय व्र tune को कuję कि समझ्याओं से निजात दिलाते हैं और व्यक्त को धन लाब होता है इसका उपाय करते हैं गुडलक के लिए जोतिय सास्त के अनुसार यदि घर में कोई काम नहीं बन रहा हो तो घर के मंदिर में ही एक अच्छी नारियल रखकर उस पर सिंदूर लगा कर रोज हुजा करें इससे व्यक्त के बिगड़े काम बनने लगेंगे साथी सभी कामों में सफलता मिलने लगेगी जल्द ही धनवान बना दिता है ये उपाय एक अच्छी नारियल को यदि घर की तिजोरी में रखा जाए तो इससे धन की प्राप्ति तो हुग की ही साथी फिजोल खर्ची पर भी ताला लग जाएगा इस उपाय से व्यक्त के सारे कर्च भी धीरे-धीरे खर्ब हो जाएंगे इतना ही नहीं व्यक्त की असफलता का कालर भी इस उपाय से सामनी आ जाता है जिससे की व्यक्ती अलर्ट हो सकता है बात करते हैं इसके अन्रिफाइद